जूही वर्ड प्रोसेसर का प्रयोग करके एक स्कूल रिपोर्ट पर काम कर रही है और वह पेज के बिल्कुल बीच में तेरह दशमलव शून्य नौ सेंटीमीटर चौड़ा चित्र लगाना चाहती है। पेज की चौड़ाई इक्कीस दशमलव पाँच नौ सेंटीमीटर है। उसे बाईं ओर कितना हाशिया यानी कि मार्जिन छोड़ना चाहिए ताकि चित्र बिल्कुल बीच में रहे? आइए इसे समझने की कोशिश करें। हमारे पास एक पेज है जो कि 21.59 सेंटीमीटर चौड़ा है। मैं यहाँ स्क्रीन पर एक पेज बना देता हूँ। तो अब मैं यहाँ सफ़ेद रंग से एक पेज का चित्र बना रहा हूँ। यहाँ पर एक पेज बन गया है और यह 21.59 सेंटीमीटर चौड़ा है। एक पेज के लिए यह थोड़ा असामान्य साइज़ है, लेकिन फ़िलहाल हम इसी साइज़ के साथ आगे बढ़ते हैं। और उसके बाद वह 13.09 सेंटीमीटर चौड़ा चित्र पेज के बीच में लगाना चाहती है। मैं इस चित्र को मैजेंटा रंग से बना देता हूँ। ये चित्र 13.09 सेंटीमीटर चौड़ा है। तो यहाँ पर एक चित्र है जिसे वह पेज के बीच में लगाना चाहती है। तो प्रश्न पूछा गया है कि उसे बाईं ओर कितना मार्जिन छोड़ना चाहिए ताकि चित्र पेज के बीच में रहे। वास्तव में पूछा गया है कि यह दूरी कितनी होनी चाहिए ताकि यह चित्र बीच में आ जाए। और महत्वपूर्ण बात यह है कि अगर चित्र बीच में है तो यहाँ पर यह दूरी इस दूरी के बराबर होगी ताकि चित्र ठीक बीच में रहे। इसका साइज़ चाहे जो भी हो, लेकिन यह दूरी इस दूरी के बराबर होगी। तो हम इसे इस तरीके से हल कर सकते हैं। हम 21.59 सेंटीमीटर में से 13.09 सेंटीमीटर घटा सकते हैं और ऐसा करने पर हमें छोड़ी गई इस जगह और इस जगह का कंबाइंड डिस्टेंस यानी कि संयुक्त दूरी पता चल जाएगी। और इसके बाद हम इस दूरी को आधा कर सकते हैं। आधा भाग दाईं ओर की दूरी को प्रदर्शित करेगा और बचा हुआ आधा भाग बाईं ओर की दूरी को प्रदर्शित करेगा। आइए देखते हैं कि संयुक्त रूप से बायां मार्जिन और दायां मार्जिन कितना होगा। और ये होगा 21.59 सेंटीमीटर घटा 13.09 सेंटीमीटर। इसे हल करने पर प्राप्त हुआ 8.50 सेंटीमीटर, जो कि कंबाइंड मार्जिन है। यह 8.50 सेंटीमीटर दाईं और बाईं ओर के मार्जिन का योग है। यह इस दूरी और इस दूरी का जोड़ है। तो अब इस चित्र को बीच में लगाने के लिए अगर हमें बाईं ओर का मार्जिन पता करना है तो ऐसा करने के लिए हमें संयुक्त मार्जिन को दाईं ओर तथा बाईं ओर के मार्जिन में बराबर बांटना होगा और ऐसा करने के लिए हम इसे दो से विभाजित यानी कि डिवाइड कर लेते हैं।
तो अगर आप आठ दशमलव पाँच शून्य को दो से विभाजित करें या इसे एक बटा दो से गुणा करें, गुणा करना अधिक उपयुक्त रहेगा। आप किसी भी तरह हल कर सकते हैं। तो एक बटा दो से गुणा करने पर हमें आठ दशमलव पाँच शून्य बटा दो प्राप्त होता है, जिसे हल करने पर उत्तर चार दशमलव दो पाँच सेंटीमीटर आता है। तो अगर हम चित्र को बीच में लगाना चाहें तो यह दूरी चार दशमलव दो पाँच सेंटीमीटर होगी और ये वाली दूरी भी चार दशमलव दो पाँच सेंटीमीटर ही होगी। और अगर आप इन दोनों को जोड़ दें तो आपको आठ दशमलव पाँच शून्य सेंटीमीटर मिलेगा। और अगर आप इसे तेरह दशमलव शून्य नौ में जोड़ दें तो आपको पूरे कागज की कुल चौड़ाई प्राप्त होगी। तो जूही को बाईं ओर कितना मार्जिन या हाशिया छोड़ना चाहिए? जूही को चार दशमलव दो पाँच सेंटीमीटर का हाशिया छोड़ना चाहिए।